अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, यदि आप कुवैत में रहते हो और कुवैत के अहम तरीन खबरों से हमेशा वाकिफ़ रहना चाहते हो तो ये वीडियो को बिना स्किप का पूरा देखिए। चैनल पे नए हो या फिर पहली बार आए हो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन हमेशा हमको फ्री में मिलती रहे। तो साथियों, आज की वीडियो में दोस्तों मैं आपको कुवैत की कुछ अहम खबरों के बारे में बताऊंगा। एक अगस्त से जो inter Kuwait international airport open open होने वाला है, उनमें से कुछ नई गाइडलाइंस जारी की गई है। इकामा को लेकर वर्करों के लिए कुछ अच्छी खबर है, इकामा जिनका कैंसिल हो जाता है उनके लिए कुछ अच्छी खबर है। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा। तो दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों खबर की ओर चलते हैं और बात कर लेते हैं कुवैत इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो ओपन होने वाला है उनके बारे में कुछ अहम खबरें आ रही है। दोस्तों डीसीए यानी यानी डीसीए की तरफ से और कुवैत इंटरनेशनल एयरपोर्ट के तरफ से ये अनाउंसमेंट कर दिया गया है कि बोर्डिंग टाइम से पहले, यानी दोस्तों जो भी कुवैत में लोग आएंगे या फिर ट्रैवल करना चाहते हैं तो बोर्डिंग टाइम से पहले कुवैत कुवैत इंटरनेशनल एयरपोर्ट आने से पहले आपको मुसाफिर ऐप को इंस्टॉल करना पड़ेगा। इंस्टॉल करने के साथ साथ आपको रजिस्ट्रेशन उसमें करना पड़ेगा, पूरी जानकारी अपना उसमें अपलोड करना पड़ेगा, जैसे कि कितने सामान लेकर आप जा रहे हो, पीसीआर सर्टिफिकेट, आपने कौन सा डोज लिया है, कौन सा वैक्सीनेशन क्या लिया है, ये सारा डिटेल उसमें आपको भरना पड़ेगा। और साथ में आपको पीसीआर टेस्ट जो है वो रिपोर्ट है वो बहत्तर घंटे का अंदर का आपके पास होना चाहिए, ये ये आपके पास होना चाहिए और उसमें नेगेटिव रिपोर्ट आपका आना चाहिए। ये आपको साथ में काम कर लेना है। और कुवैत में कुवैत एयरपोर्ट में एंट्री करते समय या फिर आप कहीं पे खड़े हो या चल रहे हो या फिर कहीं पे भी खड़े किसी के साथ खड़े हो तो सोशल डिस्टेंसिंग का आपको बिल्कुल पालन करना है, गैदरिंग आपको बिल्कुल भी नहीं करना है। और ये बातें जो है सब पे आधारित होती है, ऐसा नहीं कि कुछ लोगों पर, ये सभी पे होता है, चाहे आप वैक्सीनेट वैक्सीनेटेड पीपल हो या फिर वैक्सीनेटेड नहीं भी हो, आपको सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करना है। मास्क आपको रेगुलर लगा के रखना है, नाक के नीचे मास्क आपको नहीं करना है। बहुत से आपको देखने को मिलता होगा कि बहुत लोग क्या करते हैं, मास्क को पहने रहते हैं पर नाक के नीचे की ओर रहते हैं, पर दोस्तों ये सब भी आपको नहीं करना है, मास्क आपको लगातार लगा के ही रहना है। उसके बाद दोस्तों जैसे ही आप कुवैत में एंट्री लोगे उसके बाद आपको एक स्वैब टेस्ट किया जाएगा जो पंद्रह मिनट के अंदर रिपोर्ट दे दिया जाएगा। उसके बाद आपको होम क्वारंटाइन किया जाएगा सात दिनों के लिए। होम क्वारंटाइन करने के बाद साथियों आपको वहाँ सातवें दिन आपको फिर से वहाँ पे एक पीसीआर टेस्ट किया जाएगा। पीसीआर टेस्ट में यदि आपका रिपोर्ट यदि नेगेटिव आता है, नेगेटिव आने के बाद आप जो काम के लिए वहाँ पे कुवैत में गए हो, चाहे वो कोई भी वीज़ा के साथ आप हो, वो काम आप फ्रीली कर सकते हो, आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। तो दोस्तों ये सब गाइडलाइंस जो है वो कुवैत गवर्नमेंट की तरफ से, डीजीसीए के तरफ से, कुवैत एयरपोर्ट की तरफ से ये जो गाइडलाइंस ये बनाया गया और सभी को ये फॉलो करना है, ये सभी पे लागू होता है। तो इन सभी बातों को आपको ध्यान देना है। दोस्तों जैसा कि आप लोगों को पता है कि जुलाई एक जुलाई से बारह देशों के लिए फ्लाइट स्टार्ट स्टार्ट कर दी गई थी, जैसे कि स्पेन, स्विट्जरलैंड, बोस्निया, किर्गिस्तान, ये सब देशों के लिए फ्लाइट को स्टार्ट किया गया। तो दोस्तों ये सब रूल जो है उन सभी पे भी लागू किया गया है और ये सब जो लोग भी कुवैत में आ रहे हैं, जा रहे हैं, जो कानून बनाया गया है उन सभी को कानून को फॉलो करना पड़ रहा है। अब साथियों एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पर बात करूंगा साथियों, जो है वो है कंपनी दोस्तों जिसका भी इकामा कैंसिल करती है या यदि अपना आपका काम दो साल का कॉन्ट्रैक्ट पीरियड है वो कंप्लीट हो गया तो इकामा जो कैंसिल कंपनी द्वारा किया जाता है तो public authority of man power की तरफ से दोस्तों ये अनाउंसमेंट किया गया है कि जो भी वर्कर यदि उनका जो वीज़ा जो है वो कंप्लीट हो जाता है तो वहाँ एक public authority of man power के तरफ से एक फॉर्म दिया जाएगा। उस फॉर्म में वर्कर ये वर्कर ये मजदूर का साइन चाहिए होगा कि सारा सैलरी आपको कंपनी के द्वारा कंपनी के तरफ से आपको दे दिया गया है, कोई भी सैलरी आपको अटका के या फंसा के नहीं रखा गया है। तो दोस्तों ये साइन जब तक आप नहीं करोगे तब तक आप कंपनी को इसमें क्लीन चिट नहीं मिलेगा। तो दोस्तों ये जो अपडेट आई है बहुत ही अच्छी अपडेट है वर्करों के लिए, जितने वर्कर वहाँ पे काम करते हैं उन सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा इससे फ़ायदा होने वाला है। तो ये कुछ अपडेट थी साथियों जो आपके लिए जानना काफ़ी ज़रूरी था। आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दे, दोस्तों के साथ शेयर कर दे ताकि और भी लोगों को इसकी जानकारी हो सके। मिलते साथियों नेक्स्ट वीडियो पे। अल्लाह हाफिज़।